हेलो एवरीवन, तो आज हम क्लास ट्वेल्थ Biology की आखिरी यूनिट शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है Ecology. Ecology में टोटल चार चैप्टर हैं और उसमें से आज हम पहला चैप्टर पढ़ेंगे जो कि है Organism and Population। तो इसी चैप्टर के बारे में आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे और काफ़ी अच्छा और इम्पोर्टेंट चैप्टर है, हालांकि सिंपल चैप्टर है, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं है, ठीक है। तो पढ़ना शुरू करते हैं। यहाँ पे टोटल पाँच पेज का Mind map बना है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये टोटल पाँच पेज है, तो बाकी के पेज अभी हम हटा देते हैं और पहला पेज पढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको बताया गया है सबसे पहले आपको बताया गया है रामदेव मिश्रा जी के बारे में। इन्हें फादर ऑफ Ecology कहा जाता है इंडिया के अंदर, ठीक है। तो मतलब इंडिया में फादर ऑफ Ecology की उपाधि जो है रामदेव मिश्रा को दी गई है। Ministry of environment and forest जो है 1984 में बनाई गई थी, ये डेट आपको याद होनी चाहिए। Ecology को हम चार लेवल पर पढ़ते हैं, organism level, population level, community level और बायोम लेवल। इन चार लेवल पे हम Ecology को पढ़ेंगे, ठीक है। अब जो इंडिया के जो मेजर बायोम्स हैं उनको आपको याद रखना होगा। Tropical rain forest, deciduous forest, desert और सी कोस्ट, ये चार मेजर बायोम हैं इंडिया के। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जहाँ पे बारिश होती है और अलग-अलग तरह के मौसम होते हैं, इस तरह के फॉरेस्ट को कहा जाता है। डेसिडुअस फॉरेस्ट ऐसे फॉरेस्ट होते हैं, इसमें ऐसे ट्रीज होते हैं जो कि साल में एक बार अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं, मतलब पतझड़ का मौसम इस फॉरेस्ट में जरूर देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये डेसिडुअस फॉरेस्ट होते हैं। डेजर्ट आपको पता है जहाँ बालू होती है, और सी कोस्ट जो होता है मतलब समुद्री किनारा, ठीक है। तो ये चार तरह के बायोम्स इंडिया में पाए जाते हैं, ठीक। फिर एक, अ, वर्ड है NCERT ने दिया है नीश। नीश क्या होता है? Habitat plus specific function of an organism. किसी भी organism का हैबिटेट मतलब वो किस जगह पर रह रहा है, जो organism जहाँ पर रहता है उसको कहते हैं हैबिटेट, ठीक है। तो किसी भी organism का हैबिटेट साथ में उसका एक स्पेसिफिक फंक्शन होगा इकोसिस्टम में, ठीक है। तो इन दोनों को मिला के हम नीश कहेंगे। तो बेसिकली आप कह सकते हैं नीश क्या होता है? Habitat plus specific function of an organism, ठीक। तो ये नीश हो गया। अब आते हैं कुछ फैक्टर्स पढ़ते हैं जो कि इन्वायरमेंट को इफेक्ट करते हैं। एबायोटिक फैक्टर। एबायोटिक फैक्टर मतलब नॉन लिविंग फैक्टर, जैसे कि टेम्परेचर हो गया, सॉइल हो गई, लाइट हो गई, ये सारे नॉन लिविंग फैक्टर्स पहले हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आते हैं टेम्परेचर पे। टेम्परेचर को इकोलॉजिकली मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर कहा गया है, मतलब Ecology के अकॉर्डिंग सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है ये। पोल से अगर आप इक्वेटर की तरफ जाएंगे तो टेम्परेचर बढ़ता जाएगा। जैसे आप पोल ले लीजिए, जैसे नॉर्थ पोल, नॉर्थ पोल पे बर्फ जमी हुई है, लेकिन इंडिया जो है वो इक्वेटर के आसपास है और इंडिया में टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा रहता है। तो जब भी आप पोल से इक्वेटर की तरफ आते हैं तो टेम्परेचर जो है वो बढ़ता रहता है, ठीक है। प्लेन से आप माउंटेन यानी नीचे से माउंटेन के ऊपर तक जाएंगे तो टेम्परेचर कम होता रहेगा। ऐसे इसी वजह से आप माउंटेन के टॉप पे देखिए तो बर्फ़ जमी हुई होती है। अगर आप फोटोज़ देखेंगे तो जनरली माउंटेन का जो टॉप होता है वहाँ पे बर्फ़ जमी हुई होती है। तो प्लेन से माउंटेन की ओर जाएंगे तो टेम्परेचर कम होता जाता है, ठीक है।
फिर आते हैं डीप सी हाइड्रोथर्मल वेंट्स, मतलब जो समुद्र होते हैं, कई साथ जो बहुत ज़्यादा गहरे समुद्र होते हैं उनमें हाइड्रोथर्मल वेंट देखने को मिलता है। देखिए वेंट मतलब होता है दरार, तो एक एक्चुअली दरार देखने को मिलती है अर्थ में जहाँ से जहाँ पे टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा हो सकता है। वो एक्चुअली जो दरार होती है वहाँ से हीट निकलती है अर्थ के अंदर से, तो अर्थ के अंदर जो हीट होती है वो हीट उसी दरार से होकर बाहर की ओर निकलती है, इसी वजह से वहाँ टेम्परेचर जो होता है वो 100 डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। अब आते हैं कुछ एग्जाम्पल NCERT ने दिए हैं कि कैसे टेम्परेचर जो है वो अलग-अलग ऑर्गेनिज्म को अफेक्ट करता है। तो जैसे मान बात करते हैं मैंगो की, मैंगो यानी आम, can't grow in temperature temperate countries like Canada and Germany. तो जो मैंगो होता है ये टेम्परेट कंट्रीज में नहीं ग्रो कर सकता, जैसे कि कनाडा एंड जर्मनी। अब टेम्परेट कंट्रीज मतलब जहाँ पे ठंडी ज़्यादा पड़ती है, जैसे कनाडा की बात करें तो यहाँ पे गर्मियाँ, जहाँ जब इंडिया में गर्मी होती है तो यहाँ पे फिर भी ठंडी रहती है, हल कम ठंडी रहती है, और जब इंडिया में ठंडी का मौसम रहता है तो कनाडा में बहुत ज़्यादा ठंडी रहती है। तो बेसिकली कनाडा में साल के बारह महीने ठंडी ही रहती है, बस ये है कि गर्मियों के मौसम में कम ठंडी रहेगी, ठंडियों के मौसम में बहुत ज़्यादा ठंडी रहेगी। तो ऐसे कंट्रीज़ को हम टेम्परेट कंट्रीज़ कहते हैं, जैसे कनाडा हो गया, जर्मनी हो गई। अब इस तरह के कंट्रीज़ में मैंगो यानी आम नहीं ग्रो कर सकता है, ठीक है। तो ये टेम्परेचर का एक इफेक्ट यहाँ देखने को मिल रहा है। फिर स्नो लेपर्ड जो होते हैं केरला में नहीं पाए जाते हैं, ये दूसरा इफेक्ट हो गया। ट्यूना फिश जो होती है caught in temperate region of sea, ये समुद्र के उसी रीजन में पाई जाती है जो टेम्परेट टेम्परेचर पर रहता है, मतलब टेम्परेट रीजन होता है, मतलब लगभग कम टेम्परेचर पर रहता है, ठंडा रहता है, ठीक है। तो ट्यूना फिश टेम्परेट रीजन में पाई जाती है। फिर अब दो वर्ड हैं, स्टेनोथर्मल और यूरीथर्मल। स्टेनोथर्मल मतलब क्या होता है, can tolerate small range of temperature, मतलब ऐसा organism जो कि काफ़ी छोटा रेंज टेम्परेचर का टॉलरेट कर सकता है, टॉलरेट मतलब झेल सकता है, ठीक है। यूरीथर्मल मतलब होता है can tolerate large range of temperature, मतलब बहुत ही बड़े टेम्परेचर के रेंज को झेल सकता है। तो यूरीथर्मल उस organism को कहेंगे जो काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर को झेल सकता है, काफ़ी कम से लेकर काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर तक जो है वो जिंदा रह सकता है, ठीक है। तो ये स्टेनोथर्मल और यूनिथर्मल हो गया। फिर आते हैं सेकंड हमारे फैक्टर पे जो कि है वाटर। वाटर को सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर, दूसरे नंबर पे सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर बोला गया है। सॉल्ट कंसंट्रेशन आपको याद रखना है, इनलैंड वाटर में सॉल्ट जो होता है वो लेस देन फाइव होता है, सी में थर्टी से थर्टी फाइव होता है और हाइपर सेलिन लगून्स में हंड्रेड से भी ज़्यादा सॉल्ट कंसंट्रेशन हो सकता है, ठीक है। ये डेटा याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। फिर आते हैं दो वर्ड यहाँ पे भी, स्टेनोहेलिन और यूरीहेलिन। वैसे जैसे स्टेनोथर्मल यूरीथर्मल था, वैसे ही यहाँ पे स्टेनोहेलिन है, मतलब tolerate small range of salinity. Salinity मतलब होता है कितना मतलब सॉल्ट है किसी, किसी पानी में कितना सॉल्ट है उसको सेलिनिटी कहते हैं, ठीक है। तो स्टेनोहेलाइन मतलब होता है स्मॉल रेंज ऑफ सेलिनिटी, मतलब बहुत ही कम रेंज सेलिनिटी की टॉलरेट कर सकता है। यूरीहेलिन मतलब होता है tolerate wide range of salinity, मतलब सॉल्ट की कंसंट्रेशन को बहुत ही ज़्यादा रेंज में, वाइड रेंज में टॉलरेट कर सकता है, झेल सकता है, उस organism को हम यूरीहेलिन कहेंगे, ठीक है। तो ये दोनों वर्ड भी आपको पता होने चाहिए।
अब आते हैं तीसरे फैक्टर पे जो कि है लाइट। लाइट जो है फोटोसिंथेसिस के लिए चाहिए। अच्छा, एक चीज़ और यहाँ पे NCERT ने बताई है कि 500 मीटर डेप्थ, मतलब ओशंस में, मतलब समुद्र में 500 मीटर की गहराई के बाद जो है वो लाइट मतलब लगभग नहीं पहुंचती है, ठीक है। तो ओशंस आर डार्क, 500 मीटर के बाद जो ओशंस होते हैं वो पूरी तरीके से डार्क होते हैं, ठीक। फिर आते हैं सॉइल में। सॉइल जो होता है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर है। इसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कैसे नापते हैं, सॉइल कंपोजिशन पे डिपेंड करती है और ग्रेन साइज पे, ठीक है। तो सॉइल की जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होती है ये सॉइल के कंपोजिशन पे डिपेंड करती है, मतलब सॉइल किस चीज़ से बनी हुई है। जैसे जिस सॉइल में बालू ज़्यादा है उसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कम होगी, ठीक है। तो इसी तरीके से सॉइल कंपोजिशन पे डिपेंड करती है। इसके अलावा ग्रेन साइज, यानी जो सॉइल में टुकड़े हैं, छोटे-छोटे ग्रेन्स होते हैं पाए जाते हैं, वो कितने के उसके उनके साइज़ क्या हैं, ठीक है। तो इस चीज़ पर भी डिपेंड करती है। फिर टाइप ऑफ सॉइल किस चीज़ पे डिपेंड करती है, पहली चीज़ क्लाइमेट कैसा है इस चीज़ पे, फिर वेदरिंग प्रोसेस, वेदरिंग कैसी हुई है, तेज हुई है कि धीमी हुई है, इस तरीके से। वेदरिंग मतलब क्या होता है, सॉइल का फॉर्मेशन बेसिकली, पत्थरों से सॉइल बनना, इसको वेदरिंग कहते हैं, ठीक है। पढ़ाया जाता है, मतलब ये आसान है। फिर तीसरा चीज़ है इट इज़ सेडिमेंट्री और ट्रांसपोर्टेड। जो सॉइल है वो सेडिमेंट्री है, सेडिमेंट्री मतलब उसी जगह पे बनी है जहाँ पे इस समय है, या फिर ट्रांसपोर्टेड, या फिर कहीं से आके उस जगह पे इकट्ठा हो गई है, ठीक है। तो सेडिमेंट्री सॉइल है या ट्रांसपोर्टेड है, इस पर भी डिपेंड करता है। इसके अलावा सॉइल का डेवलपमेंट कैसे हुआ है इस चीज़ पर भी डिपेंड करता है। तो ये अलग अलग फैक्टर्स हैं जिन पे सॉइल की फॉर्मेशन मतलब टाइप ऑफ सॉइल डिपेंड करता है, और ये वाटर होल्डिंग कैपेसिटी यानी सॉइल कितना वाटर होल्ड कर सकती है, ये दो फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये हमारा पहला पेज हो गया। अब हम आते हैं अपने दूसरे पेज पे। तो ये हमारा दूसरा पेज और इसमें हमें पढ़ना है पॉपुलेशन एट्रीब्यूट के बारे में। तो पहला है बर्थ रेट, इसको स्मॉल बी से रिप्रेजेंट करते हैं। ये होता है number of birth upon original या कह लीजिए प्रीवियस पॉपुलेशन। तो ऊपर आपको लिखना है कितनी बर्थ हुई और नीचे आपको पुरानी वाली पॉपुलेशन लिखना है। और ये चीज़ अच्छे से ध्यान दीजिएगा, एग्जाम में ये बहुत कंफ्यूजन होती है कि नीचे जो पॉपुलेशन लिखनी है वो नई वाली पॉपुलेशन लिखनी है, जो पहले थी वो लिखनी है। तो आपको हमेशा पुरानी वाली यानी जो पहले पॉपुलेशन थी वो लिखनी है, ठीक है, नीचे। तो इसीलिए मैंने लिख दिया प्रीवियस पॉपुलेशन, पहले वाली लिखनी है, ठीक। दूसरा है डेथ रेट, जिसको स्मॉल डी से रिप्रेजेंट करते हैं, number of death upon original या कह लीजिए प्रीवियस पॉपुलेशन। तो सेम यहाँ पे भी पुरानी वाली पॉपुलेशन ही डालनी है आपको। इसको स्मॉल बी से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको स्मॉल डी से याद रखिएगा क्योंकि आगे चल के कैपिटल बी और कैपिटल डी भी आएगा जो कि अलग होते हैं, ठीक है। तीसरा है sex ratio, number of female per thousand male, यानी एक हज़ार मेल में कितनी फीमेल्स है, इसको हम सेक्स रेशियो कहते हैं, ठीक। चौथा है पॉपुलेशन डेंसिटी, जिसको कैपिटल एन से रिप्रेजेंट किया जाता है। और पॉपुलेशन डेंसिटी के बारे में यहाँ पे मैंने कुछ खास लिखा नहीं है, इसलिए क्योंकि ये वेरिएबल है, कई अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग कंडीशन में ये जो पॉपुलेशन डेंसिटी हो इसको अलग-अलग तरीके से नापा जाता है, ठीक है। तो इसके बारे में आपको कुछ खास नहीं जानना है, बस आपको याद रखिए कैपिटल एन जो होता है ये पॉपुलेशन डेंसिटी होती है, ठीक है।
अब आते हैं पॉपुलेशन ग्रोथ। पॉपुलेशन ग्रोथ जो होता है चार चीज़ों पे डिपेंड करती है। इमिग्रेशन जिसको आई से रिप्रेजेंट करते हैं, नेटलिटी जिसको कैपिटल बी से रिप्रेजेंट करते हैं, मॉर्टेलिटी कैपिटल डी और इमिग्रेशन यानी कैपिटल ई, ठीक है, इन चारों पे डिपेंड करता है। अब देखते हैं एक एक क्या होते हैं ये। इमिग्रेशन मतलब होता है individuals come from population from elsewhere, come to population, sorry, individual come to population from elsewhere. तो कोई एक पॉपुलेशन थी, मान लेते हैं उसमें 100 लोग थे और 10 लोग कहीं बाहर से आ गए, कहीं और जगह से आ गए, कहाँ से आए हमें कोई मतलब नहीं, कहीं और से 10 लोग एक्स्ट्रा आ गए, तो इसको हम इमिग्रेशन कहेंगे और पॉपुलेशन हम 110 हो जाएगी, तो इससे पॉपुलेशन बढ़ जाती है, इसीलिए यहाँ पे प्लस लिखा हुआ है, ठीक। दूसरा है नेटलिटी। नेटलिटी जिसको कैपिटल बी से रिप्रेजेंट करते हैं, ये होता है नंबर ऑफ बर्थ। और देखिए बर्थ रेट और ये नेटलिटी दोनों अलग अलग चीज़ है। यहाँ सिर्फ नंबर ऑफ बर्थ आपको लेना है, यहाँ पे number of birth upon previous population लेना है, ठीक। तो दोनों अलग अलग चीज़ है। तो नेटलिटी मतलब नंबर ऑफ बर्थ। तो मान लेते हैं 100 लोगों की पॉपुलेशन थी और फिर उसके बाद एक साल में वहाँ पे 10 बच्चे और पैदा हो गए, तो टोटल पॉपुलेशन 110 हो गई, यानी नेटलिटी से भी पॉपुलेशन बढ़ती है, तो इसी वजह से यहाँ पे भी प्लस लिखा है, ठीक है। तो नेटलिटी और इमिग्रेशन इन दोनों से पॉपुलेशन बढ़ रही है, पॉपुलेशन डेंसिटी यानी बढ़ रही है, ठीक है। दूसरी चीज़ मॉर्टेलिटी होती है, डी कैपिटल डी से रिप्रेजेंट करते हैं, नंबर ऑफ डेथ होता है ये, ठीक। तो अगेन यहाँ पे कैपिटल डी होगा, ठीक है, ये यहाँ पे हमारा स्मॉल डी होता था और ये नंबर ऑफ डेथ होती है। तो मान लेते हैं 100 लोग की पॉपुलेशन थी, 10 लोग मर गए, टोटल 90 लोग बचे, तो मॉर्टेलिटी से जो पॉपुलेशन डेंसिटी होगी वो कम हो जाएगी, ठीक है। 100 लोग थे, टोटल 90 बचे, ठीक। तो पॉपुलेशन डेंसिटी मॉर्टेलिटी से कम हो जाती है, इसलिए यहाँ पे माइनस लिखा हुआ है। चौथा है इमिग्रेशन। तो इमिग्रेशन मतलब होता है individuals leave the population and go somewhere else. मान लेते हैं 100 लोगों की एक पॉपुलेशन थी, उसमें से 5 लोगों ने मन बनाया कि हम इसको छोड़ देंगे पॉपुलेशन को, कहीं और जाकर रहेंगे, तो अब पॉपुलेशन 95 की बची, तो ये होता है इमिग्रेशन, और इससे भी पॉपुलेशन कम हो रही है, इसीलिए माइनस का साइन है। तो दो से पॉपुलेशन बढ़ती है, नेटेलिटी और इमिग्रेशन से, मॉर्टेलिटी और इमाइग्रेशन से पॉपुलेशन कम होती है, ठीक है। और इसी वजह से एरो भी इस तरीके से लगाई जाती है। देखिए इमिग्रेशन से पॉपुलेशन अंदर आ रही है, नेटेलिटी से भी पॉपुलेशन अंदर जा रही है, और मॉर्टेलिटी से पॉपुलेशन बाहर जा रही है, और इमाइग्रेशन में भी पॉपुलेशन बाहर जा रही है, ठीक है। तो एरो और ये जो प्लस माइनस लिखा है, ये प्लस इसी हिसाब से लगाए जाते हैं कि पॉपुलेशन डेंसिटी बढ़ेगी या कम होगी, ठीक है। अब एक फॉर्मूला है एन टी प्लस वन बराबर N T plus B plus I minus D plus E. देखिए एन टी प्लस वन मतलब होता है कि population density at time T plus one, और एन टी मतलब होता है population density at time T. तो किसी टी टाइम पे पॉपुलेशन डेंसिटी एन टी थी, तो अगर एन टी प्लस वन यानी टी प्लस वन टाइम पे पॉपुलेशन डेंसिटी हमें निकालनी है तो हम ये फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। एन टी यानी टी टाइम पे जो पॉपुलेशन डेंसिटी थी प्लस बर्थ प्लस इमिग्रेशन यानी जिससे पॉपुलेशन बढ़ती है माइनस डेथ प्लस इमाइग्रेशन यानी जिससे पॉपुलेशन कम होती है, ठीक है। तो ये वो चेंज हो जाएगा जो पॉपुलेशन में हुआ है टी प्लस वन टाइम में, ठीक। तो ये फॉर्मूला अच्छे से ध्यान रखिएगा, birth plus I B plus I minus D plus E, ठीक। तो ये हो गया पॉपुलेशन का ग्रोथ। अब आते हैं ग्रोथ मॉडल पे।
तो ग्रोथ मॉडल दो है हमारे पास, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ और दूसरा है लॉजिस्टिक ग्रोथ। एक्सपोनेंशियल ग्रोथ क्या होती है? व्हेन रिसोर्सेज आर अनलिमिटेड, जब अनलिमिटेड रिसोर्स हो, मतलब जो खाना है, पानी है, ये सारी चीज़ें अनलिमिटेड हो, तो जब अनलिमिटेड रिसोर्स हो तो पॉपुलेशन बहुत तेज़ से बढ़ती है, इसको कहते हैं एक्सपोनेंशियल ग्रोथ। इसके जो इक्वेशन होते हैं वो आपको याद होने चाहिए, D N by D T, N यहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी है, टी टाइम है, ठीक है, तो पॉपुलेशन डेंसिटी अपॉन टाइम बराबर B minus D into N, ठीक, तो ये यहाँ पे एन पॉपुलेशन डेंसिटी है, तो rate of change of population density over time is equal to B minus D into N. अब यहाँ पे जो बी माइनस डी है इसको आर लिखा जा सकता है, तो इसी वजह से D N by D T बराबर आर एन भी लिख सकते हैं। यहाँ पे आर क्या है, बी माइनस डी, ठीक है, तो दोनों इक्वेशन सेम है। और एक, एक इक्वेशन ये याद रखिए, N at time T is equal to N naught E की पावर आर टी, ठीक। एन नॉट क्या है, जैसे हम फिजिक्स में यूज़ करते हैं वी नॉट यू नॉट, तो एन नॉट क्या होता है, इनिशियल जो पॉपुलेशन डेंसिटी थी, और एन टी मतलब टी टाइम पे जो पॉपुलेशन डेंसिटी थी, ठीक, तो एन नॉट मतलब होता है इनिशियल पॉपुलेशन डेंसिटी, तो ये भी फॉर्मूला याद रखिएगा, N T equal to N naught E की पावर आर टी, ठीक। अब ये जो ग्राफ, अच्छा यहाँ पे आर आ रहा बार बार, यहाँ पे और यहाँ पे जो आर होता है इसको intrinsic rate of natural increase कहते हैं। ये किसी पॉपुलेशन की अपनी क्षमता को दर्शाता है कि उसके अंदर कितनी क्षमता है पॉपुलेशन को बढ़ाने की। जैसे मान लेते हैं यहाँ पे देखिए रिसोर्सेज तो अनलिमिटेड हैं, लेकिन इसी अनलिमिटेड रिसोर्स में हो सकता है कोई पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा तेज़ से बढ़ रही हो, कोई पॉपुलेशन थोड़ा कम तेज़ से बढ़ रही हो। तो जो ज़्यादा तेज़ से बढ़ रही है उसका मतलब उसका आर ज़्यादा है, ठीक है। तो आर ये दर्शाता है कि कोई पॉपुलेशन के अंदर कितनी कैपेबिलिटी है रिप्रोडक्शन करने की, ठीक है। अब आर की वैल्यूज याद होनी चाहिए। नॉर्वे रेट के लिए पॉइंट जीरो वन फाइव होती है, फ्लोर बीटल के लिए पॉइंट वन टू होती है, ह्यूमन के लिए zero point zero two zero five होती है, ठीक है। ये अलग अलग आर की वैल्यूज आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। अब ये ग्राफ आता है एक्सपोनेंशियल ग्रोथ का, यहाँ पे यहाँ पे एन होता है, यहाँ पे टी होता है, और ये ग्रोथ एकदम देखिए एकदम ऊपर अचानक से गई है, तो बहुत तेज़ी से ग्रोथ होती है यहाँ पे, ठीक है। अब आते हैं लॉजिस्टिक ग्रोथ पर। जो लॉजिस्टिक ग्रोथ होती है व्हेन रिसोर्सेज आर लिमिटेड, जब रिसोर्सेज लिमिटेड हो, ठीक है, सीमित मात्रा में हो, और इसीलिए इसको मोर रियलिस्टिक कहा गया है, क्योंकि ज़्यादातर रिसोर्स जो होता है जैसे खाना हो गया, पानी हो गया, ये लिमिटेड होता है, ऐसे अनलिमिटेड नहीं होता, तो ये ज़्यादा रियलिस्टिक होती है। हर जगह पे जो रिसोर्सेज होते हैं मैक्सिमम टाइम क्या होता है कि वो लिमिटेड होते हैं, ठीक है, तो ये ज़्यादा रियलिस्टिक ग्रोथ को शो करता है। इसका फॉर्मूला होता है D N by D T बराबर R N K minus N by K. अब के यहाँ पे क्या है, कैरिंग कैपेसिटी। कैरिंग कैपेसिटी क्या होता है, maximum life that a habitat can support. कोई एक हैबिटेट, कोई एक एरिया, कोई एक कुछ भी हो, कोई एक हैबिटेट जो होता है वो मैक्सिमम कितनी लाइफ सपोर्ट कर सकता है, मैक्सिमम कितनी पॉपुलेशन वहाँ पे रह सकती है, वो हम के से निकालते हैं, ठीक। तो के क्या है, कैरिंग कैपेसिटी, जो मैक्सिमम एक एरिया में किसी एक हैबिटेट में मैक्सिमम लाइफ हो सकती है, मैक्सिमम पॉपुलेशन हो सकती है, वो उसको शो करता है, ठीक। अब इसको याद करने का एक तरीका ये है कि आप इस तरीके याद करिए, D N by D T बराबर आर एन कनक, कनक मतलब के माइनस एन अपॉन के, क्योंकि कई बार एग्जाम में जो कन्फ्यूज़न होती है ये होती है कि n माइनस के अपॉन एन था कि k माइनस एन अपॉन के था, क्या था, मतलब n माइनस के अपॉन के था, तो इस तरह से काफ़ी कन्फ्यूज़न होती है। तो आप कनक याद रखेंगे तो एग्जाम में कन्फ्यूज़न नहीं होगी, ठीक है। तो D N by D T बराबर R N K minus N by K Kanak, ठीक। तो एक्चुअली कनक भवन है एक यहाँ पे अयोध्या में, अगर आप अयोध्या कभी आइएगा तो घूमिएगा, काफ़ी मतलब बढ़िया जगह है। तो उसी के थ्रू मैंने इसको याद किया था, के माइनस एन बाई के कनक, ठीक है। अब ये जो ग्राफ बनता है लॉजिस्टिक ग्रोथ का, इसको वर्लहस्ट पर्ल लॉजिस्टिक ग्रोथ ग्राफ करते हैं और ये एस शेप का बनता है। देखिए कुछ ऐसा एस शेप का बनता है, ठीक है। इस साइड यहाँ पे भी पॉपुलेशन डेंसिटी लेते हैं, यहाँ पे टाइम लेते हैं और इसमें ग्राफ में अलग-अलग फेज होते हैं। तो इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं, थोड़ा छोटा लिखना पड़ा एक्चुअली। जो ये शुरुआती का ग्राफ होता है, शुरू मतलब शुरू में जो ग्राफ होता है, इसको हम लैग फेज कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा तेज़ी से नहीं बढ़ रही होती है, ये लैग फेज होता है। फिर उसके बाद अचानक से पॉपुलेशन एकदम तेज़ से बढ़ने लगती है, ये फेज जो होता है इसको हम कहते हैं फेज ऑफ एक्सेलरेशन, मतलब एक्सेलरेशन आ गया, बहुत तेज़ से पॉपुलेशन बढ़ने लगी। फिर उसके बाद यहाँ पे पॉपुलेशन देखिए फिर थोड़ा धीमी हो गई, तो इसको कहते हैं डिसेलरेशन फेज, मतलब यहाँ पे भी पॉपुलेशन बढ़ना थोड़ा कम हो गया। और फिर उसके बाद यहाँ पे ग्राफ आके एकदम सीधा हो जाता है। सीधा क्यों हो गया? क्योंकि कैरिंग कैपेसिटी पहुँच गया, मतलब एक जो हैबिटेट है उसमें मैक्सिमम पॉपुलेशन जितनी होनी चाहिए थी उतने पे पहुँच गई है, तो इसी वजह से यहाँ पे ग्राफ आके सीधा हो गया और इसको हम कहते हैं एसिम्प्टोट। तो एसिम्प्टोट पे जब ग्राफ पहुँच गया तो अब इससे ज़्यादा पॉपुलेशन नहीं बढ़ पाएगी, ठीक है, क्योंकि रिसोर्सेज लिमिटेड है और जो हैबिटेट है उसमें कैरिंग कैपेसिटी पहुँच गई है, के के बराबर जो पॉपुलेशन है वो पहुँच गई है, ठीक है। तो ये होता है लॉजिस्टिक ग्रोथ, ये अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। तो ये हो गया हमारा दूसरा पेज। अब चलते हैं तीसरे पेज पे। तो अब हमें पढ़ना है रिस्पॉन्स टू एबायोटिक फैक्टर। तो मैंने आपको एबायोटिक फैक्टर बताए थे, जैसे लाइट हो गया, टेम्परेचर हो गया। जब ये एबायोटिक फैक्टर चेंज होते हैं तो कोई organism कैसे रिस्पॉन्ड करता है, कैसे बिहेव करता है, ये हमें पढ़ना है, ठीक है। एक टर्म है होम्योस्टेसिस, इसका मतलब होता है मेंटेनिंग कांस्टेंट इंटरनल एनवायरनमेंट, मतलब बॉडी के इंटरनल एनवायरनमेंट को कांस्टेंट बना के रखना, यानी एक जैसा बना के रखना, इसको होम्योस्टेसिस कहते हैं। जैसे हम अपनी बात करते हैं ह्यूमन की, तो हमारे बॉडी का टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस होता है और हम इस 37 डिग्री सेल्सियस को हमेशा बना के रखते हैं। अगर हम देखिए किसी दिन मान लीजिए गर्मी ज़्यादा है, समर के मौसम में, गर्मियों के मौसम में मान लीजिए गर्मी बहुत ज़्यादा है किसी दिन, तो उस दिन हमें स्वेटिंग होती है, यानी पसीना निकलता है। जब पसीना निकलना है तो बॉडी जो होती है वो थोड़ी ठंडी हो जाती है। पसीने से क्या होता है, एवापोरेटिव कूलिंग कहते हैं। ए, पसीना जो होता है जब एवापोरेट होता है तो उससे हमारी बॉडी जो होती है ठंडी होती है। तो गर्मी में हमारी बॉडी क्या कर रही है, हमें ज़्यादा, जब बाहर ज़्यादा टेम्परेचर है तो हमें ठंडा रख रही है, जिससे कि हमारा टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस मेंटेन रह सके।
ऐसे ही ठंडी की बात करें तो ठंडियों में शिवरिंग होती है, मतलब हम कांपते हैं, और कांपना एक तरह की एक्सरसाइज है। तो बेसिकली जब ज़्यादा ठंडी होती है, बाहर का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कम हो जाता है, तो हमारी बॉडी क्या करती है, कांपती है, और कांपने से एक्सरसाइज है एक तरीके की, तो कांपने से हमारी बॉडी में हीट जनरेट होती है। जब हीट जनरेट होती है तो हमारा बॉडी टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस मेंटेन रहता है, बाहर चाहे जितना कम टेम्परेचर हो जाए। तो ये हम क्या शो कर रहे हैं, होम्योस्टेसिस शो कर रहे हैं, ठीक है। अब होम्योस्टेसिस के बेसिस पे अलग-अलग तरह के organism होते हैं। एक होते हैं जो रेगुलेट करते हैं, मतलब मेंटेन होम्योस्टेसिस, मतलब ऐसे organism जो होम्योस्टेसिस को मेंटेन करके रह सकते हैं, उनको हम रेगुलेटर कहते हैं, ठीक है। जैसे सारे बर्ड्स और मैमल्स इंक्लूडिंग ह्यूमन, ये सारे क्या होते हैं, रेगुलेटर होते हैं। इसके अलावा few lower vertebrate and invertebrate, कुछ वर्टिब्रेट्स और इनवर्टिब्रेट भी रेगुलेटर होते हैं, ठीक। एग्जाम्पल मैंने दे दिया स्वेटिंग इन समर और शिवरिंग इन विंटर, ठीक है। अब आते हैं कन्फर्म पे। देखिए 99% ऑफ प्लांट और एनिमल जो होते हैं कांट मेंटेन होम्योस्टेसिस, अपनी होम्योस्टेसिस को मेंटेन नहीं कर सकते। तो ये क्या करते हैं, they change internal factor according to the environment. ये अपने, अ, इंटरनल फैक्टर को इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चेंज करते रहते हैं। जैसे बाहर ठंडी है तो हो सकता है इनकी बॉडी में भी ठंडी होती है, बाहर गर्मी है तो इनकी बॉडी भी गर्म हो जाती है। जैसे अगर आप ठंडी के मौसम में एक पेड़ को छुएंगे तो काफ़ी ठंडा लगेगा, गर्मियों के मौसम में उसी पेड़ को छुएंगे तो गर्म लगेगा, ठीक है। तो क्योंकि पेड़ जो होते हैं, ज़्यादातर पेड़ जो होते हैं वो अपनी होम्योस्टेसिस को मेंटेन नहीं कर सकते, तो ये क्या करते हैं, इंटरनल फैक्टर को इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चेंज करते रहते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ दिया है NCERT ने, हीट लॉस और gain is directly proportional to surface area. Heat कितनी लॉस हुई या कितना हीट गेन हुआ, ये सरफेस एरिया पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। जैसे कि स्मॉल बर्ड्स एंड एनिमल, जो छोटे बर्ड और एनिमल होते हैं, have more surface area relative to their volume. अगर वॉल्यूम को हटा दे, देखिए अगर आप एक हाथी को और एक चिड़िया को कंपेयर करेंगे तो ऑब्वियसली हाथी जो होता है उस पर बहुत ज़्यादा सरफेस एरिया है उसका, जो चिड़िया होती है उसकी सरफेस एरिया कम है। लेकिन आप ये भी तो देखिए हाथी बहुत बड़ा है, चिड़िया बहुत छोटी है, तो वॉल्यूम भी आपको देखना है। अगर वॉल्यूम के रिस्पेक्ट में बात करें तो जो छोटे बर्ड्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं, छोटे एनिमल्स और बर्ड्स जो होती हैं, इनका सरफेस एरिया ज़्यादा होता है। इसी वजह से that's why rarely seen in polar areas. इसी वजह से जो पोलर एरिया होते हैं जहाँ बर्फ़ गिरती है वहाँ पे छोटे बर्ड और एनिमल्स देखने को नहीं मिलते, बड़े बड़े एनिमल्स देखते हैं, जैसे पोलर बियर देखने को मिलता है, ठीक है, सील देखने को मिलती है, लायन सील। तो ये सारे बड़े एनिमल्स देखने को मिलते हैं क्योंकि जो छोटे एनिमल्स होते हैं उनका सरफेस एरिया ज़्यादा है, तो हीट जो होता है वो बहुत ही आसानी से लॉस हो जाती है। तो ये इसी वजह से छोटे एनिमल्स बहुत कम देखने को मिलते हैं पोलर एरियाज में, ठीक। अब तीसरा है माइग्रेट कर सकते हैं एनिमल्स। माइग्रेट क्या होता है, move to a favourable area, किसी दूसरे एरिया में चले जाएंगे। जैसे कि साइबेरियन क्रेन जो होता है ये साइबेरिया से केवलादेव नेशनल पार्क में आ जाती है, भरतपुर जो कि राजस्थान में है, ठीक है। तो ये क्रे-, जो साइबेरियन क्रेन है ये साइबेरिया से उड़ के राजस्थान में आ जाती है ठंडियों के मौसम में। राजस्थान में गर्म, अ, मतलब गर्मी रहती है, तो ठंडियों के मौसम में साइबेरिया बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है, तो साइबेरिया से उड़ के ये राजस्थान आ जाती है, तो इसको हम माइग्रेशन कहते हैं, ठीक।
अब हम आते हैं चौथे पे, जो कि है सस्पेंड। सस्पेंड क्या होता है? टू टेम्परेरी स्लो या फिर स्टॉप या फिर स्लो डाउन डेवलपमेंट। अपने डेवलपमेंट को टेम्पररी स्टॉप कर देना या बहुत ज़्यादा स्लो कर देना, इसको हम कहते हैं सस्पेंड कर देना। और इसका एक एग्जाम्पल है जैसे सीड्स जो प्लांट के होते हैं, जो प्लांट के सीड होते हैं, अगर आप मान लीजिए यहाँ पे सीड रख देते हैं, यहाँ पे मैंने सीड रख दिया, वो सीड जो है वो ग्रो नहीं करेगा, वो ऐसे ही पड़ा रहेगा। लेकिन मैंने जब उसको ले जाके कहीं पे लगा दिया, किसी मिट्टी में डाल दिया, तो वो ग्रो करेगा। क्यों? क्योंकि जब तक अच्छा इन्वायरमेंट उसको नहीं मिलेगा तब तक वो अपने डेवलपमेंट को क्या कर दिया है, रोक दिया है, उसने अपने डेवलपमेंट को स्टॉप कर दिया है या बहुत ज़्यादा स्लो कर दिया है। तो जो सीड होता है वो एक तरह का बेसिकली सस्पेंड स्टेज में रहता है। इसी तरीके हाइबरनेशन, हाइबरनेशन मतलब होता है विंटर स्लीप, और ये बियर में देखा जाता है। जो बियर होते हैं जब बहुत ज़्यादा ठंडी होती है तो ये क्या करते हैं, गुफाओं में या फिर किसी जगह पे जाके छुप जाते हैं और वहाँ पे अपने बॉडी को एकदम इनएक्टिव तरीके से फेंक देते हैं, मतलब उनकी बॉडी एकदम इनएक्टिव तरीके से पड़ी रहती है। तो इससे क्या होता है, उनका डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा स्लो रहता है, इसी वजह से एनर्जी भी ज़्यादा नहीं यूज़ होती। और ये तब निकलेंगे जब थोड़ा एनर्जी मतलब इनका इन्वायरमेंट ठीक हो जाएगा तो निकलेंगे वापस। इसी तरीके से एस्टिवेशन होता है जिसको समर स्लीप कहते हैं। जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तो स्नेल और फिश जो होती हैं ये अपनी बॉडी को जो होता है डेवलपमेंट काफ़ी स्लो कर देती हैं और समर स्लीप करती हैं या कह लीजिए एस्टिवेशन करती हैं, ठीक है। डायापॉज की स्टेज आती है जू प्लैंकटन में, ये भी एक तरह की जो स्टेज होती है डायापॉज की, ये भी एक तरह की मतलब डेवलपमेंट को बहुत ही ज़्यादा स्लो कर देने वाली स्टेज होती है, ठीक है। तो ये अलग-अलग तरह के सस्पेंशन के मेथड, सस्पेंड करने के मेथड्स हैं, ठीक। तो ये हो गया है एबायोटिक फैक्टर के रिस्पॉन्स। अब आते हैं एडॉप्टेशन पे। एडाप्टेशन में सबसे पहला kangaroo rat gets water from internal fat oxidation. अगर बाहर पानी नहीं मिल रहा है कंगारू रैट को तो ये वाटर जो होता है वो अपने बॉडी के फैट को ऑक्सीडाइज करके निकाल लेता है। जब देखिए फैट का जब ऑक्सीडेशन होता है तो वाटर जो होता है वो बाई प्रोडक्ट निकलता है। बाई प्रोडक्ट मतलब एक्स्ट्रा जो फालतू का निकल रहा है बेसिकली। तो जो, जो फैट का ऑक्सीडेशन होता है उससे वाटर जो है वो बाई प्रोडक्ट की तरह निकलता है, तो उसी वाटर को ये कंगारू रैट यूज़ कर लेता है, ठीक है। तो जब बाहर पानी नहीं मिलेगा तब भी ये जिंदा रह सकता है काफ़ी दिनों तक। दूसरा आता है ओपंसिया। ओपंसिया में leaf is reduced to spine. Leaf जो होता है वो स्पाइन पे बन जाती है, लीफ स्पाइन मतलब कांटे में बन जाती है, ठीक है। और photosynthesis by flat and spine. अब क्योंकि लीफ नहीं है तो लीफ में ही तो फोटोसिंथेसिस होता है, तो इसने क्या किया, लीफ को तो स्पाइन में चेंज कर दिया और फोटोसिंथेसिस जो है वो स्टेम के थ्रू करने लगा और स्टेम जो है वो फ्लैट हो गई है, फ्लैट हो गई है, ठीक है। और ये जो फ्लैट एंड स्टेम है इसको हम फिलोक्लेड कह देते हैं, ठीक। तो फाइलोक्लेड जो होता है वो ओपंसियम पाया जाता है, कई बार पूछा जाता है, इसको अच्छे से ध्यान रखिएगा। अब एक रूल है Allen's rule. Mammals in cold climate have small ear and limbs. जो मैमल्स होते हैं कोल्ड क्लाइमेट में, बहुत ज़्यादा ठंडी जगहों पे, उनके ईयर जो होते हैं, कान और लिम्स यानी हाथ पैर जो होते हैं बहुत छोटे हैं, बहुत छोटे होते हैं। छोटे इसी वजह से होते हैं क्योंकि सरफेस एरिया वाला वही रूल। देखिए जितना ज़्यादा कान वान जितने बड़े होंगे और पैर, हाथ पैर जितने बड़े होंगे उतनी ज़्यादा हीट का लॉस होगा। तो मैमल जो कोल्ड क्लाइमेट में होते हैं, जैसे पोलर बियर के देखेंगे आप, छोटे, मतलब पोलर बियर खुद बहुत बड़ा होता है लेकिन उसके कान जो होते हैं वो छोटे-छोटे होते हैं। अगर आप पोलर बियर देखें, फोटो देख लीजिएगा, तो पोलर बियर के जो कान होते हैं काफ़ी छोटे-छोटे होते हैं, जिससे जो हीट का लॉस है वो ना हो पाए, ठीक है। तो इसको एलन रूल कहते हैं। कोल्ड क्लाइमेट के जो मैमल्स हैं उनमें बहुत ही छोटे ईयर और लिम्स पाए जाते हैं।
सील जो होती है इसके अंदर ब्लेबर नाम की एक लेयर होती है। जो ब्लेबर होती है ये एक लेयर है फैट की और स्किन के जस्ट नीचे पाई जाती है और ये एक तरह के कंबल के तरह काम करती है बेसिकली, तो ठंड से बचा के रखती है सील को, ठीक है। तो सील में जो ब्लेबर नाम की लेयर होती है वो फैट की लेयर है जो कि स्किन के नीचे पाई जाती है और ठंड से बचा के रखती है। फिर आते हैं डेजर्ट लिजर्ड में। डेजर्ट लिजर्ड जो होता है ये बिहेवियर अडाप्टेशन दिखाता है, मतलब अपने बिहेवियर के थ्रू अडाप्ट करता है। अब बिहेवियर इसका क्या है, bask in sun when temperature drops. जब टेम्परेचर ड्रॉप हो जाता है मतलब कम हो जाता है टेम्परेचर, यानी ठंडी हो जाती है। जब ठंडी होगी तो ये जाके धूप में अपने आप की अप, अपने शरीर को सेकेगी। बास्क मतलब होता है बेसिकली सेकना, शरीर पे धूप लगती है इसके, ठीक है। तो ये बास्क करेगी सन में, यानी सन, सन में जाके अपने शरीर को सेकेगी जब टेम्परेचर कम हो गया होगा, और जैसे ही टेम्परेचर बढ़ने लगेगा इसके शरीर का, वापस ये छाँव में आ जाती है, ठीक है। तो ये डेजर्ट लिजर्ड का एक बिहेवियर होता है जिससे अपना एडाप्टेशन करती है ये, ठीक। अब आते हैं एल्टीट्यूड सिकनेस। एल्टीट्यूड मतलब होता है ऊंचाई। अगर हम बहुत ऊंचाई वाली जगह पे जाते हैं तो वहाँ ऑक्सीजन कम हो जाती है, ठीक है। Due to low oxygen at high altitude, ज़्यादा हाई एल्टीट्यूड पे अगर हम जाएंगे, जैसे पहाड़ों पे अगर हम चढ़े हैं तो वहाँ ऑक्सीजन जो होती है वो कम होती है। Due to low oxygen at high altitude places we experience nausea, fatigue and heart palpitation. फिर हमें क्या दिक्कतें होती हैं, नोजिया, नोजिया मतलब जी मचलाता है, फैटिग होता है मतलब थकावट लगती है, हार्ट पैल्पिटेशन मतलब बहुत तेज दिल धड़, दिल जो है वो धड़कने लगता है बहुत तेज़ तेज़, ठीक है, मतलब आप फील कर सकते हैं लिटरली दिल को। तो इस तरीके की प्रॉब्लम्स होती हैं। हालांकि धीमे धीमे ये प्रॉब्लम चली जाएंगी, आप आठ दस दिन रहिए तो आपकी ये सारी चीज़ें नॉर्मल हो जाएंगी। नॉर्मल क्यों हो जाएंगी? क्योंकि बॉडी एडाप्ट करती है। और कैसे एडाप्ट करती है? आरबीसी प्रोडक्शन को बढ़ा दिया जाता है। आरबीसी ज़्यादा होगी तो हमारी जो ऑक्सीजन है वो ज़्यादा ट्रांसपोर्ट हो पाएगी। इसके अलावा ब्रीदिंग रेट को इंक्रीज़ कर दिया जाता है, आप जल्दी जल्दी सांस लेने लगेंगे क्योंकि ऑक्सीजन कम है तो आप जल्दी जल्दी सांस लेंगे तो ज़्यादा ऑक्सीजन आपको मिल पाएगी, ठीक है। तो ये एडाप्टेशन हमारी बॉडी तुरंत दिखाती है, मतलब लगभग सात आठ दिन के अंदर ये एडाप्टेशन देखने लगते हैं। तो ये हो गया अलग अलग तरह के एडाप्टेशन, काफ़ी अच्छा पॉइंट है ये भी, ठीक है। तो ये तीसरा पेज हो गया, चलते हैं चौथे पेज पे। तो अब हमें पढ़ना है पॉपुलेशन इंटरेक्शन। टोटल छः तरह के इंटरेक्शन हम पढ़ेंगे और उसमें पहला है प्रेडेशन। प्रेडेशन एक प्लस माइनस टाइप का इंटरेक्शन है, मतलब एक स्पीसीज को फायदा होगा और दूसरे को नुकसान होगा। अब देखिए प्रेडेशन बेसिकली क्या है, शिकार और शिकारी के बीच का जो रिलेशन है वो प्रेडेशन है बेसिकली, ठीक है। अब एक कैक्टस था प्रिकली पियर कैक्टस, इसको ऑस्ट्रेलिया में इंट्रोड्यूस कराया गया कहीं और से, किसी और जगह से ऑस्ट्रेलिया में लाके इसको लगाया गया। अब ऑस्ट्रेलिया में ये बहुत ही तेज़ी से फैल गया, स्प्रेडेड रैपिडली, बहुत ही तेज़ी से फैल गया और इसको कंट्रोल करना मुश्किल हो गया। तो अब इस कैक्टस को कंट्रोल करने के लिए हम कैक्टस फीडिंग मॉथ का यूज़ करेंगे। एक कैक्टस फीडिंग मॉथ होता है, उसको यूज़ करके इस कैक्टस को कंट्रोल किया गया। तो यहाँ पे मॉथ क्या है बेसिकली, मॉथ एक शिकारी है और कैक्टस यहाँ पे मॉथ का शिकार है, ठीक है। तो मॉथ बेसिकली यहाँ पे क्या है, एक शिकारी है और इसी को यूज़ करके हमने कैक्टस की पॉपुलेशन को कंट्रोल किया।
अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, predator helps to lower competition among prey. जो प्रे होते हैं यानी जो शिकार होते हैं उनके बीच में आपस में कंपटीशन तो रहता ही है, उस कंपटीशन को बेसिकली प्रेडेटर कम करता है, यानी शिकारी जो होता है उस कंपटीशन को कम करता है। अब इसका एक एग्जाम्पल आप समझिए तो फिर उसके बाद समझ में आएगा ये पॉइंट अच्छे से। देखिए एक स्टारफिश होती है पाइजेस्टर स्टारफिश। तो पाइजेस्टर स्टारफिश जो होती थी ये एक एरिया से हमने हटा दिया, American Pacific coast, American Pacific coast जो था उसके एक एरिया को हमने चूज किया और उस एरिया से पाइजेस्टर स्टारफिश को हटा दिया। अब पाइजेस्टर स्टारफिश जो थी वो इनवर्टिब्रेट्स को खाती थी, मतलब इनवर्टिब्रेट्स क्या है, शिकार हैं यहाँ पे। तो पाइजेस्टर स्टारफिश हटा दी गई यानी शिकारी हट गया, तो जो शिकार होंगे वो आपस में कंपटीशन करेंगे और कंपटीशन इतना भयंकर था कि 10 species of invertebrates become extinct within a year. मतलब इनवर्टिब्रेट की 10 स्पीसीज एक ही साल के अंदर एक्सटिंक्ट हो गई, खत्म हो गई। ये एक्सटेंशन क्यों हुआ? क्योंकि कंपटीशन एमंग प्रे यानी शिकार के बीच में कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो गया। अब यहीं पर पाइजेस्टर स्टारफिश जब तक थी तब तक वो कंट्रोल कर रही थी कंपटीशन को, इनके आपस के कंपटीशन को वो कंट्रोल कर रही थी, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है, पढ़िए इसको। When all Pisaster starfish were removed from an area of Pacific, American Pacific coast, more than 10 species on invertebrate become extinct within a year. एक ही साल में 10 से ज़्यादा स्पीसीज इनवर्टिब्रेट्स की खत्म हो गई, ठीक है, एक्सटिंक्ट हो गई। फिर आते हैं मोनार्क बटरफ्लाई। ये जो मोनार्क बटरफ्लाई होती है क्या होती है, हाईली डिस्टेस्टफुल, बहुत ही ज़्यादा टेस्ट इसका गंदा होता है। इन, इन और मतलब गंदा टेस्ट क्यों होता है? In caterpillar stage it eats a poisonous weed. जब कैटरपिलर के स्टेज में होती है तो ये एक जहरीली वीड को खाती है और इसी जहरीली वीड में कुछ केमिकल होते हैं जो कि इसके बॉडी में आ जाते हैं। उस केमिकल की वजह से इसका जो टेस्ट होता है बहुत ही गंदा होता है, इसीलिए इसको ज़्यादातर जो शिकार होते हैं, जैसे ज़्यादातर बर्ड्स जो होती हैं, इसको अवॉइड करती हैं। इस बटरफ्लाई को कोई खाना नहीं चाहता, ठीक है। इसी तरीके से प्लांट्स जो होते हैं वो भी शिकारी से बचने के लिए थॉर्न्स को यूज़ करते हैं। जो कांटे होते हैं प्लांट के अंदर वो बेसिकली शिकारी से बचने के लिए होते हैं, ठीक है। शिकारी यहाँ पे बेसिकली मान लीजिए गाय हो गई, भैंस हो गई, तो कांटे वाले प्लांट्स के तरफ वो लोग नहीं जाते। देखिए कांटे वाले प्लांट्स को नहीं खाएंगे, तो जो थॉर्न्स होते हैं वो एक तरह का प्रोटेक्शन के लिए यूज होते हैं, ठीक। फिर दूसरा है poisonous cardiac glycosides in Calotropis. जो कैलोट्रोपिस नाम का प्लांट है इसमें कार्डियक ग्लाइकोसाइड होते हैं। कार्डियक ग्लाइकोसाइड बेसिकली एक तरह के केमिकल होते हैं जो कि हार्ट को दिक्कत कराते हैं, ठीक है, हार्ट में प्रॉब्लम कराते हैं। तो पॉइजनस होते हैं ये, और इसी वजह से, वजह से जो कैलोट्रोपिस होती है जनरली जो गाय भैंस होती हैं आप देखेंगे हर तरफ खाना खाएंगी, लेकिन जिधर ये कैलोट्रोपिस वाला प्लांट होगा उधर वो अपने आप ही नहीं जाती हैं, ठीक। 25% इंसेक्ट्स जो होते हैं वो फाइटोफैगस होते हैं। फाइटो मतलब होता है प्लांट, फैगस मतलब होता है खाने वाले, ठीक है। तो बेसिकली प्लांट ईटिंग। तो 25% इंसेक्ट जो होते हैं वो प्लांट ईटिंग होते हैं, यानी फाइटोफैगस होते हैं। डेटा याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, NCERT में दिया है, मतलब NEET में पूछा गया है ये आपको, ठीक है। तो 25% इंसेक्ट जो होते हैं वो फाइटोफैगस होते हैं, अच्छे से ध्यान रखिएगा। तो ये हो गया प्रेडेशन। अब आते हैं कॉम्पिटिशन पे।
तो कंपटीशन एक तरह का माइनस माइनस टाइप का रिलेशन है, मतलब दोनों स्पीसीज जो होती हैं उनको नुकसान ही होता है। कैन हैपन बिटवीन रिलेटेड और अनरिलेटेड स्पीसीज, और ये रिलेटेड स्पीसीज के बीच में होता है और टोटली अनरिलेटेड स्पीसीज के बीच में भी हो सकता है, ठीक है। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि जो स्पीसीज रिलेटेड है उन्हीं के बीच में होगा, कंप्लीटली अनरिलेटेड स्पीसीज के बीच में भी प्रेडेशन हो सकता है। अब ये लाइन जो मैंने लिखी है ये इस वजह से लिखी है क्योंकि आपके एसर्शन रीजन वाले क्वेश्चन में पूछी जा सकती है, बहुत ही अच्छी लाइन है। तो इस बार मैंने जो माइंड में बनाया है इसमें असर्शन रीजन के क्वेश्चंस को काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया है। ज़्यादातर मैंने चीज़ें काफ़ी जगह पे लिखी हुई हैं, काफ़ी डिटेल लिखी हुई है, जिससे कि आपका असर्शन रीजन वाला क्वेश्चन जो हर बार NEET में नहीं आता था जनरली, इस बार काफ़ी ज़्यादा आ गया था, तो वो सारे क्वेश्चंस होने लगे, ठीक है। तो ये लाइन जो है ये मैंने इसीलिए लिखी, नहीं तो मैं स्किप कर देता ये, ठीक है। तो याद रखिएगा कंपटीशन जो है रिलेटेड हो या फिर अनरिलेटेड हो, दोनों स्पीसीज के बीच में हो सकता है, ठीक। अब एक एग्जाम्पल है अबिंगडन टॉर्टोइज का। जो अबिंगडन टॉर्टोइज था ये गैलापागोस आइलैंड पे पाया जाता था। Get extinct within a decade after goats were introduced, और जब गोट इंट्रोड्यूस करा दी गई उस आइलैंड पे, उसके एक साल बाद, सॉरी दस साल बाद, डिकेड मतलब दस साल बाद, ठीक है, जब गोट इंट्रोड्यूस कराई गई गैलापागोस आइलैंड पे, उसके जस्ट दस साल बाद, लगभग दस साल बाद जो एबिंगडन टॉर्टोइज है ये एक्सटिंक्ट हो गया, खत्म हो गया। ऐसा क्यों हुआ कि क्योंकि जो गोट्स होती हैं ये बहुत ही तेज़ी से खाती हैं ना, ये भी घास खाता था, ये टॉर्टोइज था, ये भी घास खाता था, और गोट्स जो थी ये भी घास खाती थी। तो गोट्स जो है वो बहुत ही तेज़ी से खाती थी और घास जो है वो सारी ख़त्म होती चली गई। इसके लिए टॉर्टोइज के लिए वो घास बची ही नहीं, तो जब खाना बचेगा ही नहीं तो आज मतलब स्पीसीज एक्सटिंक्ट हो ही जाएगी। तो जो गोट, गोट थी जब इंट्रोड्यूस कराई गई उसके लगभग एक डिकेड बाद, लगभग मतलब दस साल बाद ये, अ, टॉर्टोइज जो थे वो एक्सटिंक्ट हो गए, ठीक। फिर आता है कॉम्पिटिटिव रिलीज। क्या होता है ये? If a superior species is removed from an area the other inferior species will expand in its range. अगर एक एरिया में सुपीरियर और इंफीरियर दोनों स्पीसीज हैं तो सुपीरियर इंफीरियर, मान लीजिए यहाँ पे मैं दिखाता हूँ, मान लेते हैं इतनी दूर में जो इंफीरियर स्पीसीज, जो कमजोर स्पीसीज है वो इतनी दूर में थी और उसके बाहर नहीं जा पाती थी, इतनी, इतनी ही दूर में थी, इसके आगे एरिया में नहीं फैल पाती थी, ठीक है। गोल गोल एरिया मानिए, ये इतने गोल गोल एरिया में कमज़ोर वाली स्पीसीज हैं, ठीक है। उसके इस एरिया के बाहर नहीं जा सकती थी क्योंकि वहाँ पे बड़ी स्पीसीज थी, कोई एक सुपीरियर स्पीसीज थी, कोई तगड़ी स्पीसीज थी। अब अगर आप सुपीरियर वाली स्पीसीज हटा दें बाहर के एरिया से तो ये इतने एरिया से फैलती हुई फैलती हुई फैलती हुई इतने एरिया में हो जाएंगी, यानी पूरा एरिया कवर कर लेंगी वो जो इन्फीरियर वाली थी वो, ठीक है। तो मतलब जो कमज़ोर स्पीसीज होगी वो पूरा एरिया कवर कर लेगी अगर जो सुपीरियर स्पीसीज है, जो तगड़ी वाली स्पीसीज है वो हटा दी जाए तो। यही लिखा हुआ है कॉम्पिटिटिव रिलीज, मतलब अगर सुपीरियर स्पीसीज हटा दी जाए किसी एक एरिया से तो जो अदर स्पीसीज हैं यानी इंफीरियर स्पीसीज हैं वो एक्सपेंड करेंगे अपनी रेंज को, अलग-अलग एरिया में, मतलब दूर तक के एरिया में फैल जाएंगे, ठीक है। फिर एक Connell's experiment on a rocky sea coast of Scotland. Scotland का एक रॉकी सी कोस्ट था, एक समुद्र किनारा था, वहां पे इन्होंने देखा था, ये मतलब एक्सपेरिमेंट अपने किए थे।
बार्नेकल जो होते हैं, मतलब दो तरह की स्पीसीज होती है बार्नेकल की, एक इन्फीरियर होती है, मतलब थोड़ी कम होती है, थोड़ी कमज़ोर होती है, जिसको कैंथेमेलस कहते हैं, चैथेमेलस भी कहते हैं कभी-कभी, जो भी आप पढ़ना चाहें। तो जो कैंथेमेलस होता है इन्फीरियर होता है, और जो बैलेनस बार्नेकल होता है वो सुपीरियर होता है। तो जो बैलेनस वाला है डोमिनेट्स इंटरटाइडल एरिया। इंटरटाइडल मतलब वो जगह जहाँ पे बेसिकली समुद्र की लहरें आके ज़मीन से मिलती हैं, ठीक है, इंटरटाइडल एरिया वो टाइप का जगह। तो जो इंटरटाइडल एरिया है यहाँ पे जो खाना होता है वो समुद्र से आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, तो इसी वजह से इंटरटाइडल एरिया जो है यहाँ पे बैलेनस वाला पाया जाएगा और ये चैंथेमेलस को हटा देगा वहाँ से। तो ये कॉर्नेल्स ने, इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया और उन्होंने देखा कि जो इंटरटाइडल एरिया था वहाँ पे जो बैलेनस थे ये डोमिनेट करते थे, ये ज़्यादातर पाए जाते थे, ठीक। फिर आते हैं Gause competitive exclusion principle. Gause ने क्या किया, टू क्लोज, गॉस ने बताया कि जो दो क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज अगर हैं जो कि सेम रिसोर्स के लिए कंपटीशन कर रही हैं, ठीक है, तो दो स्पीसीज है हमारे पास, दोनों सेम रिसोर्स के लिए, मान लीजिए कोई खाना है मान लीजिए, तो उसी खाने के लिए दोनों कंपटीशन कर रही हैं, तो हमेशा के लिए दोनों एक साथ नहीं जिंदा रहेंगी। जो अच्छी स्पीसीज होगी, मतलब जो तगड़ी स्पीसीज होगी, जो ज़्यादा ताकतवर स्पीसीज होगी, वो कमज़ोर वाली स्पीसीज को ख़त्म कर देगी। ये गॉस ने बताया। देखिए लिखा हुआ है, two closely related species that compete for same resources can't coexist. Coexist मतलब साथ में एग्जिस्ट करना, इनडिफिनिटली हमेशा के लिए, मतलब हमेशा के लिए साथ में ये नहीं रह सकती। मतलब हो सकता है 10 साल तक, 12 साल तक, 20 साल तक साथ में रहें, लेकिन अल्टीमेटली क्या होगा, जो अच्छी वाली स्पीसीज होगी, अच्छी मतलब जिसका ज़्यादा पावर होगी, वो क्या करेगी, जो कम वाली स्पीसीज होगी, जो इन्फीरियर होगी, उसको हटा देगी, खत्म कर देगी, ठीक है। तो यही लिखा हुआ है, same resources can't coexist indefinitely and inferior species will be eliminated. जो इन्फीरियर स्पीसीज होगी, कमजोर स्पीसीज, वो एलिमिनेटेड हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, ठीक। तो ये गॉस का कहना था, हालांकि गॉस का कहना गलत था। ये कैसे पता चला, रिसोर्स पार्टीशनिंग। मैकआर्थर नाम के एक साइंटिस्ट थे, इन्होंने बताया कि इन्होंने एक पेड़ को देखा, उस पेड़ पे पांच स्पीसीज रहती थी वार्बलर्स की। वार्बलर छोटी छोटी चिड़िया होती हैं, ठीक है। तो उसी एक पेड़ पे पांच अलग अलग तरीके की चिड़िया रह रही हैं, ठीक है, वार्बलर्स रह रहे हैं, living on the same tree, और ये सेम ट्री रह रहे हैं और को एग्जिस्ट कर रहे हैं, मतलब एक ही साथ रह रहे हैं पांचों। अवॉइडेड कंपटीशन, कंपटीशन को ये अवॉइड कर देते हैं by adapting different foraging activities. Foraging मतलब होता है चरना, तो मतलब बेसिकली क्या कर रहे हैं ये वार्बलर्स जो हैं, ये चिड़िया कर क्या कर रही हैं, इन्होंने डिवाइड कर लिया है कि इस टाइम पे हम चरने जाएंगे, इस टाइम पे तुम चरने जाओगे, खाना ढूंढने, चरना मतलब बेसिकली खाना ढूंढने, ठीक है। तो मतलब इन्होंने वार्बलर्स ने क्या किया है, इन्होंने डिवाइड कर लिया है टाइम को, अलग अलग टाइम पे खाना ढूंढने जाएंगे, अलग अलग एरिया में खाना ढूंढने जाएंगे, और इसी तरीके से इन्होंने कंपटीशन को जो है, मतलब कंपटीशन है ही नहीं, अवॉइड कर दिया इन्होंने, कंपटीशन अवॉइड कर दिया फोरेजिंग एक्टिविटीज़ अपनी चेंज करके। जो जो पांचों तरह की चिड़िया हैं इन्होंने अपना अपना डिसाइड कर लिया है कि किस टाइम पे कौन सी टाइप की चिड़िया जो है वो किस एरिया में जाके खाना ढूंढेगी, ये इन्होंने बांट लिया और बांटने की वजह से यहाँ पे किसी तरीके का कंपटीशन नहीं है, ठीक। तो ये गॉस की बात यहाँ पे गलत हो गई कि दो स्पीसीज जो हैं वो एक साथ हमेशा नहीं रह सकती। यहाँ पे दो के बजाय पांच स्पीसीज रही और वो भी हमेशा रह रही हैं क्योंकि कंपटीशन इन्होंने अवॉइड कर दिया, ठीक है। इसको कहते हैं रिसोर्स पार्टीशनिंग। रिसोर्स मतलब कोई भी चीज़, रिसोर्स जैसे खाना हो गया, पानी हो गया, इसको रिसोर्स कहेंगे, ठीक है। और पार्टीशनिंग मतलब होता है डिवाइड कर लेना, ठीक। तो काफ़ी अच्छा एक्सपेरिमेंट ये भी रहा है मैकआर्थर का। तो ये हो गया हमारा दो चीज़ें, प्रेडेशन और कंपटीशन, ठीक है। अब दो तीन और पढ़ने हैं, वो भी हम पढ़ लेते हैं जल्दी से। अब तीसरा है हमारे पास पैरासिटिज्म। ये भी एक तरह का प्लस माइनस टाइप का रिलेशन है, मतलब एक को फायदा होगा दूसरे को नुकसान होगा। पैरासाइट क्या होते हैं, ये ऐसा organism होते हैं live in on other organism, ये किसी दूसरे के अंदर या फिर बाहर रह सकते हैं, किसी दूसरे organism के अंदर या फिर ऊपर रह सकते हैं, ठीक है। अब इनकी कुछ क्वालिटीज़ हैं, देखिए लॉस अननेसेसरी सेंस ऑर्गन, जो भी सेंस ऑर्गन का काम नहीं होता है ये उसको लॉस कर देते हैं। जैसे मान लीजिए आंखों का काम नहीं है तो ये आंखें धीमे धीमे इनकी आंखें खत्म हो जाएंगी, ठीक है। तो अननेसेसरी सेंस ऑर्गन जो होता है ये लॉस्ट हो जाता है इनके। Developed suckers to cling to host, cling मतलब होता है चिपके रहना या टंगे रहना, तो हॉस्ट के ऊपर चिपके रहना या टंगे रहने के लिए इनके अंदर अच्छे से सकर पाए जाते हैं, ठीक है। No digestive system, digestive system की जरूरत नहीं होती है क्योंकि खाना जो है वो पचा पचाया हुआ मिलता है। जैसे अगर मान लेते हैं हमारे इंटेस्टाइन में एक बैक्टीरिया रहता है, तो उस बैक्टीरिया को किसी तरीके की डाइजेस्टिव सिस्टम की जरूरत नहीं है क्योंकि जो इंटेस्टाइन तक पहुंचते पहुंचते खाना ऑलरेडी पच गया है, हमने खाना खाया वो इंटेस्टाइन तक पहुंचते पहुंचते ऑलरेडी पच गया, तो पचा हुआ खाना उसको ऑलरेडी मिल रहा है, तो डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए कोई डाइजेस्टिव सिस्टम की जरूरत है ही नहीं उसको, ठीक। तो no digestive system, high reproductive capacities, और रिप्रोडक्शन बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं, कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है, ठीक। जो ह्यूमन लीवर फ्लूक होता है इसके दो होस्ट होते हैं, फिश और स्नेल, ये भी आपको याद होना चाहिए, अच्छे से पूछा जाता है, ठीक है। फिर अब पैरासाइट्स में दो तरह के होते हैं, एक्टोपैरासाइट और एंडोपैरासाइट। एक्टो मतलब बाहर रहने वाले, बॉडी के बाहर रहने वाले, जैसे देखिए live on external surface of host, example lice on human. Human की जो जू होती है, जो आपके बाल में जू होती है, एक्टोपैरासाइट है एक तरह का। टिक्स ऑन डॉग, डॉग पे टिक होते हैं, छोटे छोटे कीड़े टाइप के होते हैं, वो भी जो होते हैं एक्टोपैरासाइट है एक तरह के। Copepod on marine fish, marine fish के ऊपर कोपपॉड वो रहते हैं। और इसका नाम कैस्कटा नाम का एक प्लांट होता है जो कि हेज, हेज प्लांट पे रहता है, तो ये भी जो कैस्कटा है ये भी एक तरह का एक्टोपैरासाइट है, ठीक। तो ये हो गया एक्टोपैरासाइट। एंडोपैरासाइट जो लिव इनसाइड होस्ट, होस्ट के अंदर रहते हैं, जैसे bacteria in human intestine, human intestine में कई सारे बैक्टीरिया होते हैं, इनको हम एंडोपैरासाइट कह सकते हैं, ठीक है। अब एक और पॉइंट है ब्रूड पैरासिटिज्म का। ब्रूड पैरासिटिज्म जो होता है इसमें क्या होता है, parasitic bird lay eggs in nest of host. जो मान लेते हैं, मतलब एग्जांपल देखते हैं कोयल और काऊ। तो जो कोयल होती है और जो कौवा होता है, इनके बीच का जो रिलेशन होता है वो ब्रूड पैरासिटिज्म में देखते हैं कैसे होता है, ठीक है।
तो जो कौवा होता है ये अपना खुद का नेस्ट बनाता है, खुद का घोंसला बनाता है। कोयल जो होती है अपना खुद का घोंसला नहीं बनाती। कोयल क्या कहती है, कौवे के घोंसले में जाके कौवे के एक दो अंडे को हटा देती है, गिरा देती है घोंसले से, और अपना अंडा कौवे के अंडे के मतलब कौवे के घोंसले में रख देती है। तो कौवा बेसिकली क्या करता है, मान लीजिए कौवे ने चार अंडे दिए थे तो वो बेसिकली दो अंडा कोयल का पालता है और दो अंडा अपना पालता है। और जो अंडे होते हैं वो सिमिलर साइज और शेप के होते हैं, इससे कौवे को पता भी नहीं चलता कौन सा अंडा अपना है कौन सा दूसरे का है। फिर बच्चे जब पैदा होते हैं तो वो भी जो जब तक बच्चे मतलब छोटे होते हैं उस समय एक ही तरह के दिखते हैं दोनों के बच्चे। तो जो छोटे छोटे जब तक रहते हैं बच्चे तब तक कौवा जो होता है वही बच्चों को भी पालता है, ठीक है। और जब थोड़ा सा बड़ा हो जाता है तो जो बच्चा होता है वो ऑलरेडी उड़ जाता है। तो कोयल बेसिकली क्या करती है, क्रो के ऊपर डिपेंड रहती है। तो पैरासिटिक बर्ड यहाँ पे क्या है, कोयल। तो पैरासिटिक बर्ड जो होती है lay eggs in nest of host. Host यहाँ पे कौन है, क्रो है। तो क्रो के नेस्ट में, घोंसले में अपना अंडा दे देती है, इसको कहते हैं ब्रूड पैरासिटिज्म, ठीक। तो ये तीसरा हो गया। अब आते हैं चौथे पे। चौथा है म्यूचुअलिज्म। म्यूचुअलिज्म में दोनों को फायदा होता है, प्लस प्लस टाइप का, जैसे कि लाइकेन, लाइकेन आपने पढ़ा है, माइकोराइजा आपने पढ़ा है, फंजाई और एल्गी का रिलेशन, फंजाई और हायर प्लांट्स का रिलेशन, ठीक है। तो ये लाइकेन और माइकोराइजा मतलब डिटेल में हम पढ़ चुके हैं, यहाँ पे ऐसा लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो लाइकेन और माइकोराइजा एक तरह का म्यूचुअलिज्म है, मतलब प्लस प्लस टाइप के रिलेशन, दोनों एक दूसरे से कुछ ना कुछ फायदा निकालते रहते हैं। अब इसके अलावा प्लांट रिवार्ड जो होता है, नेक्टर और pollen to animal for seed dispersion and pollination. जो एनिमल्स होते हैं उनको सीड डिस्पर्जन के लिए और पॉलिनेशन के लिए प्लांट जो होता है वो रिवार्ड देता है। रिवार्ड नेक्टर हो सकता है, पॉलन हो सकता है, फ्रूट हो सकता है। जैसे हम फ्रूट जो है खाते हैं, फ्रूट खाने के बाद हम जो सीड होती है उसको इधर उधर फेंक देते हैं, वो सीड जम जाता है। तो बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, सीड डिस्पर्जन कर रहे हैं, सीड को इधर उधर फैला रहे हैं, ठीक है। उसके लिए प्लांट हमको रिवार्ड दे रहा है, रिवार्ड क्या दे रहा है, फ्रूट, हमें फल खाने को मिल रहा है, ठीक। इसके अलावा कुछ होते हैं पॉलन रॉबर, जिसको चीटर भी कहा जाता है। तो जो चीटर होते हैं या कह लीजिए पॉलन रॉबर, ये रिवार्ड तो ले लेते हैं but don't help in pollination, pollination में हेल्प नहीं करते हैं, ठीक। अब है युक्का मॉथ रिलेशन। युक्का जो होता है एक तरह का प्लांट होता है, मॉथ एक तरह का कीड़ा है, मैंने बताया था। मॉथ जो क्या कर, मॉथ जो होता है वो क्या करता है, lays eggs in fruit of yucca, yucca के फ्रूट में अपने अंडे दे देता है। और जो लार्वा निकलता है युक्का का, अंडे से जब लार्वा निकलता है तो वो सीड को खाने लगता है, उसी सीड पे वो फीड करता है, ठीक है। और इसके बदले में क्या होता है, युक्का का पॉलिनेशन हो जाता है। भाई जब मॉथ आएगा, इसके फ्रूट पे बैठेगा और अंडे देगा, तो जो मॉथ है उसके शरीर पे युक्का के वो लग जाएंगे, पॉलन ग्रेन्स लग जाएंगे। तो यहाँ पे मॉथ जो है वो पॉलिनेशन में हेल्प कर रहा है, बदले में मॉथ को मिल क्या रहा है, एक जगह जिसमें वो अपने अंडे रख सकता है, ठीक है। तो ये भी एक तरह का म्यूचुअलिज्म है, दोनों का फायदा हो रहा है। युक्का जो है इसका पॉलिनेशन हो जा रहा है, मॉथ जो है उसको जगह मिल जा रही है अपने अंडे को रखने के लिए, ठीक है।
फिर है मेडिटेरेनियन ऑर्चिड, एक ऑर्चिड होता है जिसको ऑफरिस कहते हैं। ऑफरिस जो होता है यूजेस सेक्सुअल डिसीट, ये सेक्सुअल डिसीट को यूज करता है। डिसीट मतलब होता है छल या कह लीजिए धोखा, ठीक है। तो ये सेक्सुअल डिसीट को यूज करता है। क्या करता है, a petal resembles female bee. Ophrys का एक पेटल होता है जो कि एकदम फीमेल बी की तरह देखने में होता है, और जब, अ, जो मेल बी होता है, जब फीमेल बी को देखता है तो मेल बी स्यूडो कॉपुलेट्स, स्यूडो मतलब होता है फॉल्स, तो स्यूडो कॉपुलेट करता है, अ, उसी पेटल के साथ, और जब पेटल के साथ स्यूडो कॉपुलेट करता है तो जो पॉलन होते हैं वो मेल बी के ऊपर चिपक जाते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होता है, मेल बी क्या करा देता है, पॉलिनेशन को हेल्प कराता है, ठीक। Sorry for the disturbance, actually call आ गया था। तो मैं ये कह रहा था कि सेक्सुअल डिसीट जो है वो ऑफरिस में देखने को मिलता है, ये याद रखिएगा। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे, if female bee changes its appearance Ophrys will co evolve and change its petal. अगर मान लीजिए फीमेल बी के अंदर कोई एवोल्यूशन हुआ और उसने अपना अपीयरेंस चेंज कर लिया, वो अ-, अलग तरीके से दिखने लगी, तो जो ऑफरिस होगा वो भी साथ में इवॉल्व करेगा, साथ में एवोल्यूशन होगा उसका भी, और उसको अपने पेटल को फीमेल बी के तरह ही बनाना पड़ेगा, क्योंकि भाई मेल भी जरूर चाहिए, अगर इसको पॉलिनेशन कराना है तो मेल भी चाहिए, और मेल भी लाने के लिए इसको अपने पेटल को फीमेल बी के तरह रखना पड़ेगा। तो अगर फीमेल बी का अपीयरेंस चेंज हो गया तो पेटल का भी अपीयरेंस उसी तरीके से चेंज हो जाएगा, ठीक। तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। अब आते हैं एमेंसलिज्म पे। ये माइनस जीरो टाइप का रिलेशन है, मतलब माइनस मतलब एक का नुकसान हो रहा है, जीरो मतलब दूसरे को कोई फर्क नहीं पड़ रहा। जैसे कि small trees under a big tree, सबसे अच्छा एग्जाम्पल है ये। मतलब एक बड़ा सा पेड़ है, उसके नीचे छोटे-छोटे पेड़ हैं, तो जो छोटे-छोटे पेड़ हैं उनको सनलाइट नहीं मिलेगी, उनका नुकसान हो रहा है, और जो बड़ा वाला पेड़ है उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, ठीक। तो ये एक अमेंसलिज्म है। दूसरा, अब bacteria producing antibiotics killing other bacteria. कोई एक बैक्टीरिया है जिससे एंटीबायोटिक निकल रहा है और वो एंटीबायोटिक किसी दूसरे बैक्टीरिया के लिए हार्मफुल है, दूसरे बैक्टीरिया को मार दे रहा है, तो एक बैक्टीरिया को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है क्योंकि भाई वो एंटीबायोटिक निकाल रहा है जैसे हमेशा निकालता है, दूसरे बैक्टीरिया जो है उसकी जान चली जा रही है, तो एक को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, दूसरे को नुकसान हो रहा है, ये एमेंसलिज्म है, ठीक है। फिर आते हैं कमेंसलिज्म पे। ये प्लस जीरो टाइप का रिलेशन है, प्लस मतलब एक को फायदा होगा और दूसरे को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे ऑर्चिड ऑन मैंगो, अब ऑर्चिड जो होता है छोटे-छोटे पेड़ होते हैं, अब ये मैंगो के ऊपर ग्रो कर रहे हैं, तो ऑर्चिड को एक जगह मिल गई रहने के लिए, मैंगो को उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, ना फायदा हो रहा है ना नुकसान हो रहा है, ठीक है। Barnacles on back of whale, जो वेल मछली होती है इसके बैक पे बार्निकल्स होते हैं, ठीक। बार्निकल आपने पढ़ा था अभी, बार्निकल जो होते हैं छोटी-छोटी मछली टाइप के होते हैं। ये जो बार्निकल्स होते हैं ये वेल के साथ जब रहते हैं तो ब-, जो मतलब वेल खाती है वो थोड़ा बहुत इनको भी मिल जाता है, जबकि वेल को कोई फर्क नहीं पड़ता है, भाई वेल का बचा कुचा चाहे जो खाए उससे कोई मतलब नहीं है। तो barnacles on back of whale ये भी है। तीसरा cattle ergot and grazing cattle. Cattle ergot समझिए बकुला, तो जो बकुला होता है वो, अ, जो जैसे गाय भैंस जहाँ से चरती रहती हैं, गाय भैंस के जस्ट बगल बगल घूमता रहता है। जब गाय पैर रखती है तो जो घास होते हैं उसमें से जो, अ, छोटे-छोटे कीड़े होते हैं वो बाहर निकलते हैं, और जैसे ही वो बाहर निकलते हैं बगुला जो है खा लेता है। तो गाय को कोई फर्क नहीं पड़ा और बगुले का फायदा हो रहा है, ठीक है। तो ये हो गया।
फिर है सी एनिमोन और क्लाउन फिश। क्लाउन फिश छोटी छोटी मछलियाँ होती हैं जो कि सी एनिमोन के पास जाके रहती हैं। सी एनिमोन एक तरह के मतलब समुद्र में समझ लीजिए एक तरह के प्लांट टाइप के होते हैं। इनके अंदर स्टिंग होता है, मतलब इनके अंदर पॉइजनस स्टिंग होता है, हाँ क्या कहते हैं उसको, डंक जिसे कहते हैं। तो जो सी एनिमोन होता है इसके अंदर क्लाउन फिश आके रहती है रात में, या फिर जब भी इसको छुपना रहता है क्लाउन फिश को, वो सी एनिमोन के अंदर आके रह लेती है। सी एनिमोन क्या करता है, क्लाउन फिश की रक्षा करता है बेसिकली। तो क्लाउन फिश को क्या हुआ, एक फ़ायदा हुआ, सो इस, मतलब क्लाउन फिश को मतलब फ़ायदा मिल रहा है, उसको प्रोटेक्शन मिल रही है, और सी एनिमोन को उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, ठीक है। तो सी एनिमोन यहाँ पे एक प्रोटेक्शन का काम करता है, इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, जबकि क्लाउन फिश को प्रोटेक्शन मिल रही है तो इसका फ़ायदा हो रहा है, ठीक। तो ये अलग अलग तरह के कमेंसलिज्म के एग्जाम्पल हो गए। तो ये सारा हमारा Mind map हो गया। तो ये हमारा पांचवा पेज था, ये चौथा पेज, ये तीसरा पेज, ये दूसरा पेज और ये पहला पेज, ठीक है। तो ठीक है, आज के वीडियो के लिए इतना ही। वैसे भी गला बैठ गया है। Thank you so much for watching, और जल्दी ही अगले चैप्टर के भी वीडियो मैं बना दूंगा। डिस्क्रिप्शन में आपको pdf का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। कोई भी चीज़ ना समझ में आई हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।